और इस बीच खबर ये भी मिल रही कि पाकिस्तान सरकार ने पंजाब सरकार से रिपोर्ट मांगी है जो कि पंजाब सरकार की प्रवक्ता है कुछ देर पहले सामने आई थी मर्यम औरंजेब उनकी तरफ से कहा गया है कि जिस पंजाब में हमला किया गया मुख्य सचिफ को चिट्थी लिखी गई है पंजाब की मुख्य सचिफ को लेटर की कॉपी टीवी नाइन भारत वर्ष पर एक्स्क्लूसिव इस वक्त मौझूद है हम आपको दिखाने जा रहे हैं जो चिट्थी लिखी गई है उसमें साफ तौर पर मांग की गई है कि रिपोर्ट सौपी तुरंत पंजाब रांथ में इमरान खान की पार्टी की सरकार है और ऐसे में ये देखे ये वो चिट्थी है जो लिखी गई है वहाँ के सच्चिफ को कि इस पूरे मामले पर कैसे अटाक हो गया क्योंकि वही पर ही जो वजीरावाद है वहाँ पर इमरान खान की रैली चल रही थी उनका कंटेनर मौजूता लॉंग मार्ट चल रहा था और अचारक से ताबर तोड फारिंग होती है ये वो लेटर है जो इस वक्त टीवी नाइन भारत वर्ष पर आप देख रहे हैं इस लेटर में साफ तोर पर ये लिखा है मुख्य सचिफ को ये लेटर और ये लिखा गया है कि इस पूरे मामले पर जो जल से जल रिपोर्ट सौपी जाए ये देखे इसको लेकर चीफ सेकेटरी की तरफ से इंस्पेक्टर जनर पुलिस गवर्मेंट अफ पंजाब सरकार को चिट्थी लिखी गई जिसमें लिखा गया है जल से जल रिपोर्ट सौपी जाए कैसे हो गया अटाक इसके साथ ही जो अगली लाइन है उसमें लिखाया इस इशूज विद अप्रूवल अफ फेडरल मिनिस्टर फॉर इंटिरियर ये साफ बताता है कि किस तरह से इस वक्त पाकिस्तान की सरकार कोई भी मौका छोड़ना नहीं चाहती है कि आखर ये किसकी वज़ा से किया गया कौन इसके पीछे है हाला कि वजूदा बक्त में पीटियाई के नेताओं की तरफ से कारेकरताओं की तरफ से सांसुदों की तरफ से ये बार-बार कहा जा रहा है कि ये हमला सत्ता पक्ष की तरफ से किया गया और इसके बद्ला नहीं भी बात की जा रही है और प्रीती ये यह जो कौपी है यह पुलिस ओफिसर को भी गई है वजीराबाद के जो गुज्राट डिविजन का जो कि मर्यम औरंगजेब को आपने सुना होगा वो भी कहरें थी रीजनल पुलिस ओफिसर को गई है डिरेक्टर टू मिनिस्टर और फॉर इंटीर एमो आई इसलामबाद को भी गई है पिएसो टू सेकेटरी एमो आई इसलामबाद यानि यह अश्योर किया जाना चाहिए कि यह जो घटना हुई वो कैसे हुई कब हुई क्यों हुई कौन था अटाकर अटाकर की बारे में भी आपको यादोगा मर्यम औरंगजेब जो कि पाकिस्तान सरकार की प्रव टम जो हुई हो उखना हुई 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 हुई